वो ऐसा काम घटिया कर रहा है गड़े मुर्दे को जिन्दा कर रहा है गड़े मुर्दे को जिन्दा कर रहा है मिलेगा जोट का तम का उसे भी तमाशे पे तमाशा कर रहा है तमाशे पे तमाशा कर रहा है खोदा बनकर वो बैठा है भवन में खोदा बनकर वो बैठा है भवन में वो अपने रबो को रुसवा कर रहा है वो अपने रबो को रुसवा कर रहा है न जाने क्या समझता है वो खोद को न जाने क्या समझता है वो खुद को महाबत एक तरफा कर रहा है मुझे बचाना चाहते हैं नशार नहीं है तॉक्तने तरफा कर रुसवा कोत으면 रीजार लगा, वो खुदनी धाकावलों में आपकी महबतों का बहुत बहुत शुक्रियादा करते हूँ कि आपने मुझे दुबारा माईक पर लाकि ख़ड़ किया है कितनी चाहत है मुझे से मेरे हमनशी कितनी वो मुझे देखके वो मुझे देखके मुस्कुराने लगा फिर इशारा हुआ पासाने लगा वो मुझे देखके मुस्कुराने लगा भाका वालो आपके हवाले से ये शेर में आप तक पहुचाती हूँ समात फरमाएं बात नजरों ही नजरों में कुछ यूँ हुई बात नजरों ही नजरों में कुछ यूँ हुई फिर मेरी मुकसा फिर मेरी मुकसा गुन गुनाने लगा वो मुझे देखके मुस्कुराने लगा बहुत बहुत शुक्या बिल्कुल मतला दो तीन शेर नया है वे आप तक पहुचाती है जमात खरमाएं बाइज जब एक मतला सुन लिजे बड़े बुजर्गों का मैं एहतराम करती हो हर एक लम्हा मुहबत के नाम करती हूँ बड़े बुजर्गों का मैं एहतराम करती हूँ हरे लम्हा बहुत के नाम करते हो जवा दिलों की मैं धड़कन हूचादनी हूँ मैं बहुत अदब से मैं सब को सलाम करती हूँ बहुत अदब से मैं सब को सलाम करती हूँ और चार मिसरे में आप तक पहुचाती हूँ पढ़ते हूँ समाथ सरमाए सुने दोस्तो पढ़ते हूँ चार मिसरे सब के रुख पर यहां ताज़गी आ गए सब के रुख पर यहां ताज़गी आ गए बजम में आप आए खुशी आ गए ढाका वालो आपके लिए पढ़ते हूं समात फर्माए सब के रुख पर यहां ताज़गी आ गए बजम में आप आए खुशी आ गए हक मुहाबत का मैंने अदा कर दिया ढाका वालो तुमने आवाज दी चादनी आ गए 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 बहुत बहुत शुप्याव आईए मैं एक गजल का मतला चंद शेड़ आप तक पहुचाती हूँ जिसकी फर्माईश जिशान कहा है मैं उसनों बलाना चाहती है तुमने आवाज दी चादनी आगे कितनी चाहत है मुझसे मेरे हम नशे कितनी चाहत है मुझसे मेरे हम नशे कितनी चाहत है मुझसे मेरे हम नशे तुने मुझसे को बताया मज़ा आगे कितनी चाहत है मुझसे मेरे हम नशे तुने मुझसे को बताया मज़ा आगे चादनी की गजल को भरी बजमों में चादेनी की गजल को भरी बजमों में तूने सब को सुनाया मज़ा आ गया कितनी चाहते हैं मुझे से मेरे हमनशी तूने मुझे को बताया मज़ा आ गया बहुत बहुत शुक्या चाद मिसरे में आप तक पहुचाती हो पर्तिव समाथ सर्माएं धाका वालों में दौाएं चाहते हूँ देखिए मेरे कुछ नौजवान दोस्त जो हैं उन्होंने मोबाइल चालू कर लिया है आउन कर लिया है और आप से गुजालिश करता हूँ दीप है तेरा नफरत वाला देखें कब तक जलता है कोई पता ते उस पागल को सूरज भी तो ढलता है यूपी में देखेंगे हम अर यूपी में देखेंगे हम कब तक बुल्डोजर चलता है यूपी में देखेंगे हम कब तक बुल्डोजर चलता है अर यूपी में देखेंगे हम कब तक बुल्डोजर चलता है बहुत बहुत शुक्रिया धाकावलो मेरी एक जिम्मेदारी है जो इस डाइस से मुझे आप तक वो बात पहुचानी है मैं चार मिसरे आप तक पहुचाती हूँ पर्तियू समात सर्माई यह जो मेरे कुछ नौजवान दोस्तों ने मॉबाइल आउन कर लिया है मैं आपसे घुजारिश करता हूँ जब हम मॉबाइल चला रहे होते हैं तो हम दाद नहीं दे पाते हैं यह केमरे लगे हुए हैं चैनल वाले केमरे लगे हुए हैं यह आपको वीडियो एक दो दिन के अंदर नेट पर आ जाएगा तो आप क्यों जहमत कर रहे हैं हम जब केमरा चलाते हैं उस वक्ता हम दाद नहीं दे पाते हैं तो मैं हाँ जोड़के आपसे घुजारिश करता हूँ मेरी कुछ माएं बहने भी हैं मेरे नौजवान आप मॉबाइल बंगर लिए आप यूट्यूब चैनल पे आपको वीडियो मिल जागा आप एक मर्दबा पूरी तरह जुल कर सुने एक शायर आपकी तवज़ज़ जाता है आपकी क्लेपिंग आपकी तालिया जाता है तो मौतरमा चान्दी शबनम भी आपके आपकी मौपते जाती है अब आप अपने आपने उसमें ना करें बशुम्या में चाहिए हो कि एक बार नाजमे मुशारर के लिए जोर रा तालिय बजाए नाजमे मुशारर की एक बड़ी खराब आदात होती है उनको उठा के साइड में बिठा दिया जाता है लेकिन वो बीज-बीज में बोला करते हैं बहर हल बहुत अच्छी निजामत कर रहे हैं मेरे बड़े भाई इर्शाद अंजुन साहब हम लोगों को सुबा साड़े दस बजे की फ्लाइड से मुंबई भी निकलना है तो इसकी वज़े से हम लोग थोड़ा जल्दी जल्दी आप लोगों तक पहुचने की कोशिस कर रहे हैं चाल मिस्रे आप तक पहुचाती हो पढ़ती हुसमात फरमाएं इस्तेखार आलाब भाई पढ़ती हुसमात फरमाएं पहले अल्लाह वाले हो जल्लो तालियो जल्दी एक तरफा कर रहा है बहुत बहुत शुक्याँ आप मुझे इजाज़त दें क्योंकि सुबा फलाइट है निकल निकल बहुत बहुत महरबाद में प्रिश करते हैं आईए दोस्तों आब मुशायर के हुदूर चलते हैं जिसका नाम ही इस मुल्क की संस्क्रिता हूँ यह मुशायर अपने मेरी फेरिस के में मैं एक मरतबा आपको बताना चाहता हूँ मुहतरमा शायता सना साहिबा मुहतरम मोहन मुंतजिर साहब सुन्दर बाले गावी साहब अपुर्व विक्रम शाह चांदनी शबनम नजम हसन और अद्नान परताब गड़ी यह इतने लोग बचे वे हैं लेकिन यह वो लोग हैं जिने पूरे हंदुस्तान पूरी दुनिया में बड़ा इंतजार करके सुना जाता है अब यहाँ से पूरी तरह से आपको जिन्दा दिल रहना है कि वो और जुगनूओं की चमक रात और मैं सन्नाता चोड़ियों की खनक रात और मैं वो और जुगनूओं की चमक रात और मैं सन्नाता चोड़ियों की खनक रात और मैं आ जा के तेरे वास्ते सब बेकरार है जुगनू सितारे चांद फलक रात और मैं महतरमा चांद्नी शबनम का नाम किसी भी तारुफ का मोहताज नहीं है इस वक्त मुल्क हिंदुस्तान के मुशायरों में नौजवान दिलों की धड़कने तेज हो जाये करती है और बज़र्ग अपनी बज़र्गों का अफसोस करने लगते हैं कि हमें इतनी जल्दी से दुनिया में नहीं आना था कि इस उम्र में ये शायर शायरी जो महतरमा चांद्नी शबनम करती हैं उसे सुनने का मौका मिले लेकिन लौजवान यकीना पूरी तरह से ताजा दम होकर साथ देते हैं इसलिए पूरे मुल्क पूरी दुनिया में घजल के मुशायरों में चांद्नी शबनम साइबा को सुना और नावाजा जा रहा है मैं आप से घुजारिश करता हूँ अभी तक आपने कहीं कहीं तालिया बजाई कहीं कहीं संजीता रहे पूरा मजमा एक साथ मिलकर जोड़ा ताजियों के साथ घजल की इस महभूब शायरा मौतरमा चांद्नी शबनम साइबा का इस्तिक्पा असलाम उलेकुम धाका में मेरी ये दूसरी हाजरी है हलाकि लोगों का कहना है कि मेरी दूसरी हाजरी है लेकि मुझे लगता है कि मैं यहां कई बार आ चुकी हूँ इन आरसी में भी मैं आप लोगों के बीच आ चुकी थी मैं शुक्रियादा करते हूँ इफ्तिखार आलम भाई का और आरिभ भाई को मुवारख बात पेश करते हूँ कि इनका मुशारा बहुती कामयाबी के साथ चल रहा है आईए जोड़ार तालियों से मुझे इजाज़त दें मैं चार मिस्रे आप तक पहुचाती हूँ जिसकी फर्माईशे में वहीं से शुरू करते हूँ परते हूँ समात फर्माईए